हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का शिव ओम क्लासेस के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। अगर आपको अपनी क्लास का कंप्लीट स्टडी मटेरियल चाहिए हो, जैसे notes, videos, model paper, NCERT solutions, ये सब कुछ आपको फ्री के अंदर मिल जाएगा। अभी आपको शिव ओम क्लासेज ऐप जो है वो डाउनलोड करनी पड़ेगी, या फिर आप हमारे को इस नंबर पर व्हाट्सअप पे मैसेज कर सकते हो, हम व्हाट्सअप पे भी आपके नोट्स वगैरह भेज देंगे। और इन सभी जो चीज़ें हैं ये आपके लिए रहेंगी बिल्कुल फ्री, यानी कि कोई भी चीज़ के लिए आपको कुछ भी पे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सब कुछ फ्री के अंदर मिल जाएगा। तो या तो आप शिव ओम क्लासेज जो ऐप है वो डाउनलोड कर लीजिए, या फिर आप हमारे को जो व्हाट्सअप नंबर है eight six nine six six zero eight five four one, इस पर आप हमारे को व्हाट्सअप पे मैसेज कर सकते हो, हम व्हाट्सअप पे भी नोट्स आपको भेज देंगे। अब हम जो muhavare देख रहे थे तो उनके अंदर आगे बढ़ते हैं और अगला मुहावरा है chhati par mung dalna। तो chhati par mung dalna muhavare का हम अर्थ देखेंगे और इसका वाक्य के अंदर प्रयोग किस प्रकार से करते हैं वो हम देख लेते हैं। तो chhati par mung dalna इस muhavare का अर्थ है, अर्थ क्या है? कष्ट देना। तो chhati par mung dalna मतलब कष्ट देना। अब सर ये तो ठीक है, लेकिन इसका वाक्य के अंदर प्रयोग कैसे करेंगे तो वो देखिए। जैसे कोई लोग है जो पहले किसी व्यक्ति को अपमानित करते हैं और फिर उसको काफ़ी हद तक उसको परेशान भी करते हैं, तो वह व्यक्ति क्या बोलेगा? इन लोगों ने मेरा पहले भी अपमान किया और अब भी मेरी chhati par mung dal रहे हैं। तो अगर कोई व्यक्ति जो है वो किसी दूसरे व्यक्ति को कष्ट देता है, उसको परेशान करता है, तो उसके लिए बोला जा सकता है कि वो जो है वो उसकी chhati par mung dal रहा है। तो chhati par mung dalne muhavare का अर्थ क्या हो गया? कष्ट देना। और वाक्य के अंदर प्रयोग कैसे कर सकते हैं? इन लोगों ने मेरा पहले भी अपमान किया और अब भी मेरी chhati par mung dal रहे हैं, कहने का मतलब वो अभी भी उसको परेशान कर रहे हैं। तो इस प्रकार से आप अर्थ और वाक्य के अंदर प्रयोग कर सकते हैं। तो बने रहिए shivomclasses के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के साथ। Thank you so much.